नमस्कार दोस्तों, मैं सुमित आप सबका स्वागत करता हूँ birds care info YouTube channel पर। तो दोस्तों आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि इस टाइम मेरे बहुत सारे व्यूअर्स का एक कॉमन सा क्वेश्चन है कि उनका बेबी पैरोट सेल्फ फीड पर आ रहे थे, बट वो अचानक से खाना खाना बंद कर दिया है। अब वो ना ही हैंड फीड ले रहा है और ना ही तो सेल्फ फीड ले रहा है। पैरोट वीक हो गया है, सुस्त हो गया है, फेदर्स भी गिर रहे हैं और लूज मोशन हो रहा है। तो ये कुछ सिम्टम्स आपको अपने बेबी पैरोट में इस टाइम पर देखने को मिल रहे होंगे। तो इसका सोल्यूशन क्या है वो मैं आज के इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा अल्टीमेट और नॉलेजेबल होने वाली है, तो वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक देखते रहिए। और अगर आप चैनल पर नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके ऑल पर सेट कर लें ताकि सारे लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। तो दोस्तों अगर आपके पैरोट में ये कुछ सिम्टम्स दिख रहे हैं, वो अपने आंखों को बंद करके सुस्त पड़ा हुआ है, खाना नहीं खा रहा है, वीक हो गया है, लूज मोशन हो रहा है, तो इसका एक रीज़न है parrot deworming. ये एक तरह का कीड़ा यानी बॉम्ब होता है जो कि बर्ड्स के स्टोमक यानी पेट में होता है, और इसी का साइड इफेक्ट है कि आपका पैरोट दुबला पतला कमज़ोर हो जाता है, खाना छोड़ देता है, लूज मोशन होने लगते हैं, फेदर्स झड़ने लगते हैं। वॉर्म्स कई टाइप के होते हैं। मैक्सिमम बर्ड्स में 3 टाइप्स के वॉर्म पाए जाते हैं। फर्स्ट होता है टेप वॉर्म, सेकेंड होता है राउंड वॉर्म और थर्ड है थ्रेड वॉर्म। आप अपने पैरेट को कितना भी हेल्दी फूड दे रहे, डाइट को मेंटेन कर रहे, फिर भी आपका पैरोट दुबला पतला होता जा रहा है। इसका रीज़न ये है कि ये जो कीड़े जन्म लेते हैं आपके पैरेट के पेट में, वो पैरेट का खाया हुआ खाना खाते हैं, जिससे कि खाने का पूरा पोषण आपके पैरेट के बॉडी को नहीं मिल पाता, जिस कारण वो धीरे धीरे कमज़ोर होते चले जाते हैं। तो इसका इलाज करने के लिए हमें उन कीड़ों को मारना होता है जो कि बर्ड्स के पेट के अंदर है, और इस प्रक्रिया को डिबॉर्मिंग कहते हैं। तो parrot deworming करने के लिए क्या करना होगा, किन किन बातों का ध्यान रखना है और कौन सी मेडिसिन देनी है, वो सब मैं आपको बताऊंगा। तो यहाँ से वीडियो को ध्यान से देखने की ज़रूरत है। किसी भी बर्ड या पैरेट का डिवॉर्मिंग करने के लिए 3 से 4 दिन पहले अपने पैरेट को एक लीवोटॉनिक देनी है, हिमालय लीव 52। ये सिरप बर्ड्स एनिमल्स के लिए अलग आती है और इंसानों के लिए अलग आती है। तो अगर आपको बर्ड्स एनिमल्स की मिल जाती है तो बेटर है, अदरवाइज़ इंसानों वाली भी दे सकते हैं। तो हिमालय लिव 52 सिरप डिवॉर्मिंग की मेडिसिन देने से 4 दिन पहले 3 दिन कंटिन्यू 2-2 ड्रॉप दिन में 2 बार पैरेट को डायरेक्ट पिला देना है। हिमालय लिव 52 3 दिन कंटिन्यू देने के बाद आपको 3 दिन वेट करना है। उसके बाद आपको डिवॉर्मिंग की मेन मेडिसिन बेफर का वर्ड बॉर्मर पैरेट को देना है। इसमें से 2-2 ड्रॉप दिन में एक बार 3 दिन तक कंटिन्यू पैरेट के पीने वाले पानी में मिक्स करके या फिर डायरेक्ट भी पैरेट को पिला सकते हैं।
फिर आप देखेंगे धीरे धीरे आपका पैरोट वापस से एक्टिव हो जाएगा, उसकी ड्रॉपिंग नॉर्मल हो जाएगी। बट इसके अलावा मेडिसिन के साथ साथ घरेलू उपचार भी करना है। घरेलू उपचार में अपने पैरोट को खाने के लिए देना है पपाया सीड। पपाया सीड एक नेचुरल डिवॉर्मर है। इसके बाद बीटर गॉर्ड यानी करेला भी एक नेचुरल डिवॉर्मर है, ये भी घरेलू उपचार में ऐड करना है। बट करेला नॉर्मली हम अपने पैरेट को नहीं दे सकते, सिर्फ डिवॉर्मिंग के टाइम पर ही देनी है। इसके बाद नीम के पत्ती और टहनी भी दे सकते हैं। नीम पैरेट के पेट में कीड़ों को मारता है। इसके अलावा नीम के बहुत सारे बेनिफिट हैं। इसके अलावा किस एज के पैरेट का डिवॉर्मिंग कर सकते हैं और कब पैरेट का डिवॉर्मिंग करना ज़रूरी होता है। 1 साल के अंदर पैरेट का 2 बार डिवॉर्मिंग करना ज़रूरी होता है। इसके अलावा अगर आपके पास बेबी पैरोट है तो उसकी डिवॉर्मिंग 5 मंथ्स की एज से पहले नहीं कर सकते। जब वो 5 मंथ्स के हो जाए तो उसकी फर्स्ट डिवॉर्मिंग कर लेने में ही भलाई है, क्योंकि ये प्रॉब्लम बेबी पैरोट में ज़्यादा देखने को मिलती है। तो दोस्तों, अगर आपको इस वीडियो से लेकर कोई भी डाउट है, अगर कुछ समझ में नहीं आया तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। मेरा इंस्टाग्राम लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगा।
आशा करता हूँ यह वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you.